safar e hindustan में दोस्तों आपका स्वागत है। हम आ गए इंडिया का बिगेस्ट वाटर पार्क। हाँ जी, Bliss Gujarat के अंदर आया है ये। दोस्तों ये इंडिया का बिगेस्ट है या नहीं हम नहीं क्लेम कर रहे, ये Bliss बता रहा है, आप पोस्टर देख रहे हैं। तो चलिए कुर्सी की पेटी बांध लीजिए और पहले सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि फिर राइड चलेगी तो आप उंगली पे हाथ नहीं रख पाएंगे, सब्सक्राइब नहीं कर पाएंगे, मेरा कहने का मतलब है। तो दोस्तों चलते हैं, जैसे एक्साइटिंग गेट की ओर बढ़ते हैं तो गेट बहुत ही एक्साइटिंग बनाया, बनाया गया है, बहुत ही खूबसूरत। ऐसा गेट आपको Gujarat के किसी भी वाटर पार्क में देखने को नहीं मिलेगा। गेट से एंटर करते ही एक फव्वारा दिखेगा, गेट के दूसरी साइड भी फव्वारा और एक्साइटिंग गेट है दोस्तों। अब दोस्तों बता दूं, यह मेहसाणा ऊंझा हाईवे पे आया है, Ahmedabad से 80 किलोमीटर दूर है, लेकिन दोस्तों बहुत ही best water park बनाया गया है। एक्वा इमेजिका की कॉपी बनाई गई है सारी rides में, लेकिन Gujarat का ये बेस्ट, best water park आप कह सकते हैं। कॉस्ट्यूम के प्राइस बता दूं दोस्तों, जेंट्स के लिए हंड्रेड रुपीज़, लेडीज़ के लिए वन ट्वेंटी रुपीज़ और टावल के हंड्रेड रुपीज़ हैं। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि अगर आपको बेबी ट्रॉली चलानी है तो बेबी ट्रॉली भी थ्री हंड्रेड रुपीज़ में मिल जाएगी, तो ये भी अच्छी बात है। साथ में ये भाई साहब जो बोलते हुए बरगद हैं, ये कह रहे हैं safar e hindustan को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। जी हाँ, ये बोलता हुआ पेड़ है, बहुत ही खूबसूरत। यहाँ पे अलग-अलग नज़ारे भी दोस्तों बनाए गए हैं, अलग-अलग थीम पे आप फ़ोटो खिंचवा सकते हैं अपनी, अपना सिर्फ सर लगा के। अब दोस्तों चलिए वाटर पार्क की बात कर लेते हैं। तो चेंजिंग रूम बहुत ही अच्छे से बनाए गए हैं, वहाँ पे वॉशरूम अच्छे हैं, वहाँ पे टॉयलेट की फैसिलिटी दोस्तों बहुत अच्छी है। यहाँ पे आप कॉस्ट्यूम खरीद भी सकते हैं, आपको स्मार्ट लॉकर मिल जाएगा जिसका rent हंड्रेड रुपीज़ है। तो अच्छा ओवरऑल रिच एक्सपीरियंस है, स्मार्ट एक्सपीरियंस है जो आज के ज़माने के साथ है दोस्तों। और अब दोस्तों बात कर लेते हैं rides के बारे में। तो rides यहाँ पे दो किस्म की है, फैमिली rides है, थ्रिलिंग rides है और किड्स rides है। तो किड्स rides तो मुझे शंकु में बेटर लगी, क्योंकि जैसे थ्रिलिंग rides होती है बड़ों के लिए, वैसे ही छोटे बच्चों के लिए छोटी साइज़ में थ्रिलिंग rides डिज़ाइन शंकु में की गई है, जो यहाँ नहीं है। मैं चलिए आपको दिखाता हूँ। जैसे आप ये थ्रिलिंग ride देख सक-, देख सकते हैं, वैसी ही शंकु में बनाई गई है बच्चों के लिए। यहाँ पे सीधी सीधी ही rides है, लेकिन दोस्तों जो थीम बनाई गई है पायरेट्स की थीम और आप कह सकते हैं इजिप्शियन थीम बहुत बड़ी है, बढ़िया है। चारों ओर गार्डन अच्छे से बनाए गए हैं, तीन तीन रेस्टोरेंट हैं, अच्छा wave pool बनाया गया है। तो हर चीज़ के बारे में हम डिटेल से जानते हैं दोस्तों। दोस्तों बता दूं कि एक्वा इमेजिका की सारी rides हैं वो आपको यहाँ मिल जाएंगी। तो अगर पुणे जाना चाहते हो, अच्छा सा बड़ा वाटर पार्क देखना चाहते हो तो कहीं मत जाइए। अगर आप Gujarat के हैं, Ahmedabad आइए, यहाँ नज़दीक में ही Bliss है। दोस्तों यहाँ पे एक पूल बनाया गया है, पूल के साथ-साथ आप मॉकटेल और ड्रिंक का मज़ा ले सकते हैं। ड्रिंक मतलब कि आप ड्रिंक तो Gujarat में अलाउ नहीं है, तो आप सिर्फ मॉकटेल का ही मज़ा ले सकते हैं। और पायरेट्स की थीम पर यहाँ पे एक जनरल सेक्शन होता है जो हर जगह पे होता है, यहाँ पे भी बनाया गया है। बीच में जलपरी भी बैठी है, उसका फोटो मैंने आगे शेयर किया है, वो आप दोस्तों देखना। अ, साथ में दोस्तों क्रेजी river बनाई गई है। क्रेजी river बिल्कुल भी क्रेजी नहीं है क्योंकि वो चलने में बहुत स्लो है, बीच में आपको बैठ के धक्का लगाना पड़ सकता है। अ, कुछ पिक्स मैंने अपने भी शेयर किए, आप देख सकते हैं। अ, बच्चों के लिए यहाँ पे दोस्तों एक ये बलून अच्छा सा बनाया गया है जो मुझे इनोवेटिव लगा। यहाँ पे बच्चे अच्छे से कूदते हैं, जंप करते हैं, मज़ा करते हैं। बीच बीच में टी स्टॉल, जूस के कॉर्नर आते रहते हैं। मतलब आपको लगेगा ही नहीं कि आप Gujarat के किसी वाटर पार्क में हैं, बहुत ही रिच एक्सपीरियंस है। यहाँ पे कुछ rides मैंने आपको दिखाए, थंडर बोल्ट, एवरेस्ट। सबसे ऊंची rides दोस्तों मुझे पसंद आई यहाँ पे छठे मंजिल से, जो आप सामने देख रहे हैं, छठे मंजिल से आप नीचे गिरेंगे, जो बहुत ही बढ़िया है, जिसको एवरेस्ट नाम दिया गया है। फिर सुपर सर्फर है, रेनबो रेसर है, एक्वा लूप है, रस्टर रिंग है, फिर एनाकोंडा है। ये ऐसी rides यहाँ पे दोस्तों बहुत ही है। और दोस्तों जो वेव्स क्रिएट किए गए हैं वो भी बहुत अच्छे लगे। एक बड़ी सी स्क्रीन लगाई गई है, बड़ी सी स्टीमर है, वहाँ पे आप एंजॉय कर सकते हैं। और म्यूज़िक भी बहुत अच्छा बजाया जाता है। तो ओवरऑल एक्सपीरियंस मेरा बहुत ही अच्छा रहा है यहाँ पे। आप यहाँ पे आइए, छः सौ पचास रुपये टिकट है। काफ़ी लोग पूछते हैं कि कितनी टिकट है दोस्तों, छः सौ पचास रुपये यहाँ की टिकट है मंडे से सैटरडे तक। अगर आप संडे को आएंगे एट हंड्रेड रुपीज़ है। और दोस्तों पर पैक्स मैं मानता हूँ हज़ार से ग्यारह सौ रुपये आप गिन के चलिए, अगर एक इंसान दो सौ रुपये का भी खाता है, क्योंकि यहाँ खाना सस्ता है और क्वालिटी वाला है, तो दो सौ रुपये आपको इनफ हो जाएंगे पर पर्सन। अगर कोई ज़्यादा खाता है तो तीन सौ रुपये, ढाई सौ रुपये, मतलब एक हज़ार रुपये के आसपास आपका पर पर्सन होगा। शंकु से स्वप्न सृष्टि से बेटर है, मैं इसको हमेशा नंबर वन रखूंगा, भले ही लोग पानी की प्रॉब्लम कह रहे हो। मुझे दोस्तों पानी की प्रॉब्लम नहीं लगी, बहुत सारे लोगों ने पानी की प्रॉब्लम की कंप्लेंट की है, लेकिन मुझे नहीं लगी। इनफैक्ट मैं पिछले संडे ही पिछले संडे ही मैं गया था स्वप्न सृष्टि, जहाँ पे मुझे पानी बहुत ख़राब लगा, मुझे कुछ फोड़े से भी हो गए, मुझे खुजली भी आई। तो ये डिपेंड करता है कि आपकी स्किन कैसी है, शायद आपकी स्किन को कौन सा पानी सूट करता है, कभी क्लोरीन ज़्यादा हो जाता है, कभी कम। तो मैं पानी की तो गारंटी नहीं लेता, लेकिन दोस्तों आपको कह दूं थ्रिलिंग आपको शंकु, स्वप्न सृष्टि या सुसवा या Bliss, Bliss में सबसे ज़्यादा मिलेगा, उसकी गारंटी मैं ले रहा हूँ। तो आप Bliss जाइए, और अगर आपको मज़ा ना आए थ्रिलिंग में पानी के अलावा, तो आप मुझे कमेंट भद्दी भद्दी कर सकते हैं, कुछ लोग करते भी हैं तो आप कर सकते हैं, लेकिन हमारे चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों गूगल की लिंक मैंने नीचे प्रोवाइड कर दी है, आप डायरेक्ट पहुंच सकते हैं। और rides के डिटेल में फोटोग्राफ्स मैंने आखिर में लगाए हैं कि किस तरह की rides हैं। सारी rides एक्वा इमेजिका की तरह ही है।
अब दोस्तों आपको मैंने सारी चीज़ बता दी, कॉस्ट्यूम के प्राइस बता दिए मैंने। कॉस्ट्यूम के प्राइस फिर से बता देता हूँ, मेंस के हंड्रेड रुपीज़, लेडीज़ के one twenty rupees, towel hundred rupees, locker hundred rupees, general days में सिक्स फिफ्टी और संडे को आठ सौ रुपीज़। ठीक है, अस्सी किलोमीटर Ahmedabad से दूर है दोस्तों। Gujarat का सबसे फेमस हो चुका है। सबसे ऊंची rides छठी मंजिल से है, पांचवी मंजिल, चौथी मंजिल, तीसरी मंजिल से भी यहाँ rides है। इसका खास आकर्षण दोस्तों आप कह सकते हैं इसका गेट है, जो कि डिज्नी वर्ल्ड से इंस्पायर्ड लगता है। बहुत ही खूबसूरत गेट है। ऐसा गेट मैंने अभी तक किसी वाटर पार्क में नहीं देखा। और अंदर जिस तरह से मैनेजमेंट और सब कुछ लगाया गया है बहुत ही खूबसूरत है। अब दोस्तों कुछ खास चेतावनियाँ, बाहर का food आपको अंदर अलाउ नहीं है, बाहर की सिगरेट और पान मसाला भी अलाउ नहीं है। अंदर आप सिगरेट खरीद के पी सकते हैं, तो इस तरह से आप कर सकते हैं। और दोस्तों कॉस्ट्यूम वगैरह अंदर ले जाने के आपको अलाउ है, अपना कॉस्ट्यूम ले जा सकते हैं या नहीं ले जा सकते तो आप भाड़े पे वहाँ ले सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों फास्ट rides बनाई गई हैं, जो कुछ मुझे नया लगा। और दोस्तों बता दूं कि यहाँ rides नहीं है, जिसकी वजह से आपको हाथ वाथ छिलने का कोई डर नहीं है। पिछले संडे ही जैसे मैंने बताया, स्वप्न सृष्टि मुझे बहुत ही पुराना वाटर पार्क है, पर आप लोगों के लिए मुझे जाना पड़ा। वहाँ मेरा हाथ पे भी थोड़ी चोट आ गई, क्योंकि हर जगह उन्होंने रिपेयरिंग करके रखा था, बहुत ही पुरानी rides है। तो अब आउटडेटेड वाटर पार्क में जाना बंद कीजिए, तो वो ऑटोमेटिक उसको अपग्रेड करेंगे, क्योंकि अब वाटर पार्क का ज़माना नहीं है, एक्वा वाटर वर्ल्ड का ज़माना है। अब दोस्तों बताने के लिए बस इतना ही है। आप उम्मीद करता हूँ एपिसोड पसंद आया होगा। पसंद आया सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को, लाइक दबाइए, आपके लिए मेहनत करते हैं हम, कमेंट करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए। ऐसे ही आप रिव्यू देख के कहीं भी घूमने जाइए, ताकि आपकी पैसों की कदर हो, वैल्यू फॉर मनी हो, और आप पूरा उसका एंजॉय हमारे आपकी फैमिली के साथ या आपके फ्रेंड्स के साथ उठा सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। आप आगे मैंने rides के फ़ोटो दिए हैं, आप शेयर करिए। आपको कोई क्वेश्चन है तो मुझे बताइए। दोस्तों मैं बताना भूल गया, यहाँ parking की भी फैसिलिटी है, parking के ट्वेंटी रुपीज़ है। बाहर भी आपको खाने पीने के लिए मिल जाएगा, अंदर भी खाने पीने के लिए तीन रेस्टोरेंट हैं। और दोस्तों बता दूं कि स्वप्न ये Bliss के सामने ही अभी स्नो वाटर पार्क भी खुला है। तो अगर आप इस तरह से अगर अर्ली चले जाते हैं और दो घंटे स्नो पार्क में भी निकाल के आते हैं तो आपका पूरा पैकेज हो जाएगा, स्नो पार्क भी हो जाएगा, वाटर पार्क भी हो जाएगा। तो स्नो पार्क भी अभी खुला है, मैं उसकी भी विजिट करूंगा, ट्राई करूंगा कि आपको मैं वो भी कवर करवा दूं। तो इसी तरह safar e hindustan में पूरा हिंदुस्तान और दुनिया के काफ़ी हिस्सों का मैं आपको एपिसोड देता रहूँगा। सीशेल्स के एपिसोड, जो साउथ अफ्रीका के टापू है सीशेल्स, जो एक इंडिविजुअल देश ही है, उसका भी एपिसोड आने वाला है। लंदन के एपिसोड आने वाले हैं, स्वीडन के एपिसोड आने वाले हैं। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिए।
अब दोस्तों जाते जाते मैं बता दूं कि एक्वा इमेजिका में जाने के लिए खर्चा मत करिए इतना सारा। मैं वहाँ भी जा चुका हूँ, लेकिन तब मैंने ये चैनल स्टार्ट नहीं की थी, वरना ये आपको वहाँ के भी एपिसोड मिल जाते। लेकिन थ्रिलिंग एक्सपीरियंस जो एक्वा इमेजिका में है वो यहाँ नहीं है, क्योंकि rides को यहाँ ज़्यादा मॉडरेट बनाया गया है, जिसमें आपका एक्सपीरियंस मतलब आप बहुत डर नहीं जाएंगे, आराम से rides खत्म हो जाएगी। लेकिन वहाँ बहुत ही डर लग रहा था दोस्तों। और खाने में भी एक्वा इमेजिका तो अल्टीमेट है, पाँच सौ रुपये में अनलिमिटेड वहाँ पे खाना मिलता है, जो बहुत ही अच्छा है। तो ओवरऑल महंगा है एक्वा इमेजिका, पर पर्सन आपको सत्रह से अट्ठारह सौ रुपये होंगे। यहाँ आपको हज़ार रुपये में Gujarat के अंदर ही नज़दीक में मिल रहा है, तो क्यों ना आप यहाँ पे आके एंजॉय करिए। और ज़्यादातर rides दोस्तों ट्यूब के ऊपर है, तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, छिलने कटने की कोई टेंशन नहीं है। आप ज़्यादा थ्रिलिंग करने चाह-, चाहते हैं तो लूप जैसी rides हैं जो छठे माले से और गिरती है, जिसमें आपको ट्यूब नहीं दी जाएगी। लेकिन फैमिली rides में आप ट्यूब के साथ जा सकते हैं, अ, ट्यूब के साथ ही आप नीचे आ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ एपिसोड पसंद आया होगा। पसंद आया सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए, और मिलते हैं अगले से एक्साइटिंग एपिसोड में। तब तक के लिए लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक।